आज मैं शेयर करने जा रही हूँ पोई पत्ते डंठल की सब्ज़ी, जो खाने में बिल्कुल मछली की जैसी लगती है। मैं पोई बोलती हूँ, आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा और ये रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं पोए पत्ते डंठल की सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करती हूँ। आज हम बनाएंगे पोई पत्ते की डंठल की सब्ज़ी। बहुत से लोग क्या करते हैं ना, पोई पत्ते रख लेते हैं और डंठल को फेंक देते हैं। आज इस रेसिपी को देखेंगे ना तो कभी पोई पत्ते की डंठल को आप नहीं फेंकेंगे और बिल्कुल मछली के जैसे खाने में ये रेसिपी लगती है। तो आप देख सकते हैं ना, ये मेरे गार्डन का है पोए पत्ते और ये इनका बेलन ना बहुत बड़ा बड़ा होता है, तो इनको मैं काट लेती हूँ, छोटा छोटा पीस कर लेती हूँ और इसमें जो पत्ता लगा हुआ ना, इनको मैं एक साइड कर लूँगी और डंठल को भी एक साइड। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से सारा पोई का जो पत्ता होता है ना, निकाल लेते हैं। तो मैं निकाल कर आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं सारा डंठल को एक तरफ कर ली हूँ और पत्ते को भी एक तरफ। दोस्तों डंठल में है ना बहुत ज़्यादा रेशा रहता है, तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा इसमें रेशा रहता है। तो सारे रेशे को मैं निकाल दूँगी। ये ऊपर वाला जो बैंगनी कलर देख रहे हैं ना, सारा को निकालना है, ये सब रेशा ही है। और बीच से कट करके इक्वल साइज में ना इनका पीस बना लेना है, लंबा लंबा। तो इस तरीके से आपको बनाना है। देखिए कितना सारा रेशा है ना, थोड़ा मेहनत लगता है लेकिन बहुत ही टेस्टी लगता है ये सब्ज़ी खाने में। तो इसी तरीके से मैं सारा रेशा को निकाल लेती हूँ, बिल्कुल इस तरीके से निकालना, बिल्कुल क्लीन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं सारा रेशा निकाल ली हूँ और पोए पत्ते को भी मैं काट ली हूँ, दोनों को मैं अच्छी तरीके से धो भी ली हूँ। और यहाँ पे चना है तो मैं चना को ऐड करूँगी। तो इनको ओवरनाइट मैं फूलने दे दी थी। पोए पत्ते का साग आप जब भी बनाएं डंठल वाला तो आप चना ज़रूर यूज कीजिए। एक दो आप आलू भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं आलू नहीं डालूँगी। अब यहाँ पे मसाला मैं पीस ली हूँ। तो यहाँ पे ये सरसों है, आप जब भी पोए पत्ते डंठल का सब्ज़ी बनाएंगे ना तो आप उसमें सरसों ज़रूर डालिएगा। तो सरसों, अदरक, लहसुन, जीरा और काली मिर्च सबको मैं फाइन पेस्ट बना ली हूँ। और यहाँ पे दो टमाटर है, इनका भी मैं पेस्ट बना ली हूँ। और आप सरसों ज़रूर डालिएगा, सरसों नहीं डालिएगा ना तो फिर मज़ा ही नहीं आएगा। अब मैं बनाऊंगी सब्ज़ी। तो एक पैन में मैं सरसों का तेल डाली हूँ, उसके बाद दो तीन तेज़पत्ता, पचफोरन, एक चम्मच जीरा, सारा को चटकने दें। उसके बाद यहाँ पे मैं डालूँगी प्याज। प्याज को भी थोड़ा सा भूंज लें, इनका कच्चापन निकल जाए। उसके बाद जो मैं मसाला पीसी थी इनको मैं ऐड कर दूंगी।
उसके बाद यहाँ पे मैं डालूँगी टमाटर। उसके बाद यहाँ पे मैं ड्राई मसाला डालूँगी। तो सबसे पहले हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, एक चम्मच सब्जी मसाला, एक चम्मच गरम मसाला। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे मैं डालूँगी लाल मिर्च, क्योंकि मैं हरी मिर्च पीस कर डाली हूँ। आप ज़्यादा तीखा कम ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो वो अनुसार आप डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार यहाँ पे नमक डाल दीजिए। अब सारा को मैं पाँच मिनट तक इनको मैं मसाला को कुक करूँगी, क्योंकि सरसों है ना तो इनका कच्चापन निकालना है, तो पाँच मिनट तक कुक कर लेती हूँ। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो गया है। ये मसाला बहुत अच्छी तरीके से कुक हो गई, इनसे बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है, बिल्कुल कच्चा कच्चापन आ नहीं लग रहा, बिल्कुल ये मसाला कुक हो गया है। जब मसाला कुक हो जाएगा ना तो एक अलग सा ही दिखने लगता है। तो यहाँ पे मैं चना को डाल दी हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो पोई पत्ते का जो डंठल है ना, इनको मैं डाल देती हूँ। उसके बाद यहाँ पे पोई का पत्ता डाल दीजिए। अब इनको चलाना नहीं है, अब इनको आप ढक दीजिए। ये दो मिनट के बाद है ना, ये पत्ता है ना बिल्कुल सॉफ्ट यानी गल जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं ना कितना पत्ता था, ये गल गया है, पानी छोड़ दिया है। अब इनको आप मिला लीजिए, इनको अच्छी तरीके से मिला लीजिए। उसके बाद है ना इनको फिर से पाँच मिनट तक ढककर मसाले के साथ और सबको एक साथ है ना कुक करना है पाँच मिनट तक। यहाँ पे देख सकते हैं पाँच मिनट हो गया और बहुत अच्छी तरीके से ये डंठल भी कुक हो गया है और मसाला तो भुंजाया ही था, मतलब बहुत अच्छी तरीके से ये सब्ज़ी भुंजा गया है। तो अब यहाँ पे मैं डाल देती हूँ पानी। पानी ज़्यादा भी नहीं डालिएगा, बस थोड़ा सा डालिएगा ताकि आप चावल रोटी सब के साथ खा सकते हैं। अब इनको मैं ढक कर पाँच मिनट तक उबाल आने तक पका लूँगी। तो ये देखिए हो गया है दोस्तों पाँच मिनट। ग्रेवी भी देखिए बिल्कुल ठीक हो गई है। तो अब एक प्लेट में मैं सर्व कर ली हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पोई पत्ते की डंठल की सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। तो कैसी लगी दोस्तों आपको पोई पत्ते डंठल की सब्ज़ी? और उसमें चना तो ज़रूर डालिएगा। आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छी तरीके से कुक हो गई है और ज़्यादा भी कुक नहीं कीजिएगा। अगर ज़्यादा कुक कीजिएगा ना तो ये डंठल है ना बिल्कुल आ, मतलब पूरा टूट जाएगा, फिर मज़ा ही नहीं आएगा खाने में। जैसे आप सहजन खाते हैं ना बिल्कुल वैसे ही अगर ज़्यादा कुक नहीं कीजिएगा ना तो फिर जैसे सहजन खाते हैं ना वैसे ही खाने में मज़ा आएगा। तो अगर अच्छी लगी वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को Like, Share, Comment और Subscribe कीजिएगा और मेरे तरीके से पोए पत्ते की डंठल की सब्ज़ी बनाकर ज़रूर खाइएगा। तो मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।